Minecraft में कुछ प्लेयर क्रियूटी मोड में बिल्ड करते हैं और फिर गेम मोड चेंज करके कहते हैं कि हमने सरवावल मोड में बनाया है इनी प्लेयर्स मैं से एक स्मार्टिपाई भी है और आज किस वीडियो कें अंदर हम लोग देखने वाले है स्मार्टीपाई के क्रूटीव मोड वाले मुमेंट्स वीडियो सुरोने से पहले आप लोग उसे एक छोठी सी रिक्वेस्ट है कि हम लोग 330 के की बहुत ज़्यदा क्लोज है और आप लोग को ऐसी वीडियो देखना पसंदे तो आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो स्मार्टीपाई ने रिसेंट लिए एक वीडियो अपलोड किये जिसमें स्मार्टीपाई हाउस बनाने के लिए एक प्लेटफॉर्म तयार करते हैं लेकिन प्लेटफॉर्म बनाने के लिए स्मार्टीपाई के पास ब्लोक सी कमी हो जाती है तो वो क्रियूटी मोड का यूज करके ही ब्लोक स लगाने लग जाते हैं चलो गया इसे काम करते हैं ना जब भही एतना सारा समान आही रहा है अपने लिए एक छोटा मोटा यहां पर रहने का जुगाड कर दिया जाया के लिए इस वाली पार्ट को स्मार्टीपाई एडिटिंग से अटाना भूल जाते हैं लेकिन आप लोग यहां पर देख सकते हैं कि स्मार्टीपाई क्रुट्यों मोड में तो है अब गाई स्मार्टीपाई एक आरेन फाम बनाते हैं और बहुत दूर चे उस फाम में विलेजर को लेके आते हैं लेकिन एक जॉंबी उनके विलेजर की पास चला जाता है और वो एक विलेजर को मार देता है खेर ओफलाइन जाकि स्मार्टिपाई एक और विलेजर को ले आते हैं लेकिन फिर से उनका एक और विलेजर स्केप कर जाता है और गुस्य मैं कि स्मार्टिपाई उस विलेजर को किल कर देते हैं फिर एक कटाता है और स्मार्टिपाय कहते हैं कि बचे हुए दो विलेजर्स ने एक विलेजर को स्पॉन कर दिया है कमिने और आरेम गोलमे को मारने ना जाए बसब यापने आपी टीसरे विलेजर को उपर लेने के ले जा रहा था लेकिन यहापने इन्हों ने अपने आपी स्पॉन कर दिया मुझे अभी एक चीज पता चली है कि जो इसके मैकने इसे काम करता है अगरे एक तीसरे बैट अखेला होगा ना मैं तब खाली होगा तो य अपने आप ही breeding अब स्मार्टिपा इन् 2 वीलेजर ने स्पॉं किया है तो सबसे पहली चीज वीलेजर वीलेजर करते है जो इन हॉल से इजली स्केप कर जाते है और वीलेजर को गरो होने में एक दो दिन का टाइम तो लगता है लेकिन आप लोग देख सकते हैं स्मार्टीपाई का हेल्थ बार और फूड बार दोनों सेम हैं स्मार्टीपाई एक वीडियो अप्लोड करते हैं माइन क्लाउट बट यू जंप यू बर्न मतलब जब यू जंप करेंगे तब वो बर्न होंगी अब स्मार्टीपाई के पास होड़गी कमी हो जाती है तो वो ओफलाइन जाके क्रूटी मोड का यूज करके स्लेब ले लेते हैं लेकिन गलती से वो ओक स्लेब की जगह पेट्रिफाइड ओक स्लेब ले लेते हैं यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं कि स्मार्टीपाई के पास पेट्रिफाइड ओक्सलेब है जो सिर्फ क्रिट्व मोड से पोसिबल है हिमलेंस के सीजन वन का बेश तो आप लोगों ने देखाए होगा इस बेश को स्मार्टीपाई ओफलाइन बनाते हैं और फिर नेक्स्ट वीडियो में में टूर देते हैं पिछले पिस्टमे स्मार्टिपाई के पास मेलेंस इड होते हैं लेकिन इनके ऑफलाइन बनाये हुए फार्म में मेलं हीलोते ने डगाई होते हैं मेरे लगसे हैं का मिलानलो ओर और मुश्खिछिल से एक दोहीं मिलते हैं और आप लोग देख सकते है कि स्मार्टी पाई को pumpkin और melon seed लगाना नहीं आता है क्योंकि उस टाइम वो नए player थे वो बस creative mode में गए और जितने भी seed उनको दिखे इस farm में लगा दिया स्मार्टी पाई ने एक prison escape वाली video upload की थी अब एक moment ऐसा आता है जब स्मार्टी पाई के पास iron को smelt करने के लिए fuel खतम हो जाता है और फिर एक cut आता है और स्मार्टी पाई के furnace में fuel आ जाता है यह थोड़ी सी यूनो सोचने वाली बात है वहाँ पीछे एक crafting table दी हुई है अब इस crafting table को मैं तोड़ कई यहाँ पर डाल सकता हूँ बट crafting table मेरे inventory पाईगी नी तो यह बहुत ही बड़ी बेव कोफिय हो जाएगी मिरसे अगर मैं इसको तोड़ने कोछे ना मुझे लग रहा है गाई यह हो जाएगा में फ्यूल खतम होने वाला होता है और स्मार्टी पाई अपना face game फूल करते हैं gameplay को hide करने के लिए और तभी वहाँ फ्यूल आ जाता है वहाँ पर कोई और ब्लोक भी नहीं होता है जिसे स्मार्टी पाई फ्यूल के लिए काम में ले